ई प्यार काल परसों के कइल न रहे, भुला गइलू ऐसे जैसे भइल न रहे।
मेरे साथ रघु राजा हैं। एक नन्हे से बालक को आप मेरे बगल में देख रहे होंगे। इन्हें आप रघु राजा के नाम से जानते हैं। इन दिनों अपने क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा प्रचलित हैं और ये गोपालगंज जिले के रहने वाले हैं। स्वागत है आपका।
Thank you.
कब से गायकी कर रहे हैं? चारों तरफ आपका ही चर्चा है। कितने दिन हो गए आपको गायकी करते हुए?
छः महीना।
छः महीना।
हाँ।
आप कौन सी क्लास में पढ़ते हैं आप?
फाइव।
अच्छा, ये जब गाना आप गाना शुरू किए तो आपके घर में सबसे पहले आपने किसको गाना सुनाया?
पहले तो हम स्कूल में गाते हैं थे, फिर पापा जी सुने।
अच्छा, स्कूल में किसको आपने गाना सुनाया था स्कूल में पहली बार?
पहले अपने प्रिंसिपल मैम को।
अच्छा, प्रिंसिपल मैम को गाना सुनाए थे। इस नन्हे से बालक को आप देख रहे होंगे, जितनी प्यारी आवाज़ है, हमने इनका गाना भी सुना है, आपको सुनाएंगे भी, वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। बहुत प्यारी आवाज़ है और बहुत सुंदर इस नन्हे से बालक की गायकी है। मैम को आपने कौन सा गाना सुनाया था?
मैम को हम राम जी का गाना सुने थे।
राम जी का गाना। तो थोड़ा दर्शकों को भी सुना दीजिए कौन सा गाना था।
हाँ। अयोध्या मेरे प्यारे राम, बोलो जय जय श्री राम।
क्या बात है, आवाज़ आपने सुन ली और प्रभु श्री राम जी का भजन है तो निश्चित ही आपको पसंद भी आया होगा। अब आगे बातचीत करते हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो जब गायकी सीखते हैं, जब गाना गाते हैं, संगीत में उनको रुचि हो जाती है, जब आ, संगीत से जुड़ जाते हैं, गाना गाने का जो शौक़ आ जाता है, तो पढ़ाई लिखाई में मन कम लगता है। आपका पढ़ाई में मन लगता है कि गायकी में ज़्यादा मन लगता है?
दोनों में ज़्यादा मन लगता है, लेकिन पढ़ाई में सबसे ज़्यादा।
अच्छा, पढ़ाई में ज़्यादा।
हाँ।
बहुत अच्छी बात है। आप जानते हैं कि छोटे बच्चे जब आ, किसी अन्य चीज़ में रुचि लेने लगते हैं तो पढ़ाई में थोड़ा सा मन कम लगने लगता है, लेकिन आ, रघु को सबसे ज़्यादा पढ़ाई में मन लगता है और उसके बाद संगीत में। बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि एक अच्छा गायक बनने के लिए, एक अच्छा कलाकार बनने के लिए एक अच्छी शिक्षा की भी बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। रघु, आ, किसके गाने आपको ज़्यादा पसंद हैं?
मुझे लता मंगेशकर जी का।
जेंट्स कलाकार जिनके गाने आप ज़्यादा सुनते हो?
हमारे ट्रेंडिंग स्टार खेसारी जी।
खेसारी जी।
हाँ।
भोजपुरी में?
हाँ।
क्या बात है, जब खेसारी की बात हो ही गई है तो खेसारी लाल का कोई गाना भी सुना दीजिए पब्लिक को।
जा जईबू त जा ऐ सनम, दे के जिंदगी भर खातिर जखम, जानी सोचा हमारा बारे में, तोहरा खातिर हमारा माइल न रहे। ई प्यार काल परसों के कोइल न रहे, भुला गइलू ऐसे जैसे भइल न रहे। गंगा के पानी जैसन प्यारी पवित्र, तोहरा से कइले बानी जान देवता पीता। तोहसे पहिले केहू दिल में हमरा सुनाइल चाहे गइल न रहे। ई प्यार काल्हे परसों के कोइल न रहे, भुला गइलू ऐसे जैसे भइल न रहे।
बात है, गाना आप सुन लिए होंगे और निश्चित ही आपको पसंद आया होगा। बच्चे को हिंदी गानों के साथ साथ भोजपुरी गानों में भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट है और गायकी भाई हमें तो अच्छी लगी है। अगर आपको भी अच्छी लगी है तो वीडियो को शेयर कर लीजिएगा। इसके साथ गायकी करने का इच्छा है कि मतलब फलाने स्टार के साथ हम स्टेज करें, उनके साथ गायकी करें।
हम तो सबके साथ करना चाहते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल जो मतलब अभी जो भी मंच हो जिस जिन कलाकारों का, उधर हम मंच करना चाहते हैं।
आपके पसंदीदा कलाकार हैं खेसारी जी, अगर खेसारी जी बुला दे तो?
बस खेसारी जी नहीं, खेसारी जी बुलाएंगे तो हम अप ऑफकोर्स जाएंगे, लेकिन मतलब ये हमारे नज़र में तो सब कलाकार एक ही समान है, सब अच्छे हैं।
सब अच्छे हैं।
हाँ।
क्या बात है, बच्चे का दिमाग बहुत तेज है, किसी एक को अच्छा नहीं बताया, सबको अच्छा बता दिया, क्योंकि इंडस्ट्री में भाई साहब सभी अच्छे हैं, सब अपने अपने हिसाब से काम करते हैं। तो चलिए आ, khesari lal yadav के गाने को बच्चे ने सुनाया। रघु राजा बहुत बढ़िया गाते हैं और गोपालगंज जिले के हैं, आठ वर्ष उम्र है और आ, पाँचवीं कक्षा में पढ़ते हैं। आपको ये बता दें कि आने वाले समय में ये एक बड़े स्टार बनेंगे और तब बनेंगे जब आप सबका सपोर्ट इस बच्चे को मिलेगा। तो ऐसे ही इस बच्चे की गायकी को सपोर्ट करिए और अच्छे कलाकारों को सपोर्ट करिए। और गोपालगंज के रहने वाले इस नन्हे से बालक के लिए आप जो भी सोचते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।